चिल्ली पनीर सबको बहुत पसंद आता है, बच्चे हों या बड़े हों। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि पनीर घर में नहीं है, लेकिन चटपटा सा और तीखा सा ये चिल्ली पनीर खाने का मन हो रहा है, तो ऐसे में आप बिल्कुल चिल्ली पनीर जैसा ही एक रेसिपी तैयार कर सकते हो, जो आपको लगभग ऐसा ही टेस्ट देगा और खाने में बेहद टेस्टी भी होगा और आपको ढेर सारा पनीर लाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो एकदम चिल्ली पनीर जैसा ही यह रेसिपी हम तैयार करेंगे, वो भी इजीली घर पर पड़े हुए सामान से ही बहुत ही ज़बरदस्त यह स्नैक्स तैयार कर सकते हो और सबको बेहद पसंद आएगा, ये मैं गारंटी के साथ बोलती हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ हमने ले लिया है आलू। यहाँ हमने 3 आलू लिए हैं और ये कच्चे हैं आलू, इनका हमने छिलका हटा दिया है और इनको हमने डाल दिया पानी में, जिससे कि ये काले ना पड़े। अब हमें इसको साइड में करना है और इसके हमें पीसेज कट करने हैं, लेकिन ध्यान रहे पीसेज कैसे कट करने हैं, जैसे हम पनीर के कट करते हैं ना, बस सेम ऐसे ही हमें इसके पीसेज कट करने हैं, जिससे कि कोई भी देखेगा देखने में एकदम पनीर जैसा लगेगा और टेस्ट भी लगभग ऐसा ही होगा। तो ये देखिए इस तरह से हमें इसके पीसेज कट कर लेने। लेकिन फ्रेंड्स आप मोटे छोटे जैसे भी आप पनीर का करना चाहते हो उस हिसाब से आप इस पोटैटो के भी कर सकते हो। अब ये देखिए हमें इसके आगे पीछे से ये थोड़े थोड़े से हटा देने हैं, क्योंकि हमें इसके स्क्वायर शेप में कट करना है। लेकिन जो साइड के किनारे हैं ना, इनको आपको फेंकना नहीं है। ये आप पराठा वगैरह में भी यूज कर सकते हो या फिर कोई सब्जी बना रहे हो तो उसमें भी यूज कर सकते हो। अब ये देखिए, अब मैं इसमें से, क्योंकि ये ज़्यादा बड़ा आलू है तो मैं इसको बीच में से कट कर लूँगी। ये देखिए, और अब हमें इसके पीसेस कट कर लेने हैं। तो ये देखिए इस तरह से लेंगे और इस तरह से हमें इसके, मैं थोड़े से मोटे कट कर रही हूँ, जैसे हम चिल्ली पनीर बनाते हैं ना, लगभग ऐसे ही मैं इसके पीसेज कट कर रही हूँ, क्योंकि चिल्ली पनीर बनाते हैं उसमें पनीर के टुकड़े थोड़े मोटे होते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसको कट कर लिया है, देख सकते हो इतने बड़े बड़े कट कर लिए हैं। इनको हमें पानी में डाल देना है, नहीं तो ये काले पड़ जाएंगे। तो ये देखिए अब ये मैंने सारे कट कर लिए हैं। और अब हम क्या करेंगे, अब हमें यहाँ ये देखिए मैं एक बार ये दिखा देती हूँ, साइड के पार्ट थे ना, इनको आपको फेंकना नहीं है। आप चाहो तो इसके साथ ही आप इनको बॉईल कर सकते हो या फिर आप कोई भी सब्जी वगैरह भी तैयार कर सकते हो। अब यहाँ हमने पानी ले लिया, पानी गर्म होने रख दिया है।
अभी हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला है, सिंपल पानी है और इसमें हमें ये सारे टुकड़े डाल देने हैं जो हमने पटाटो के किए थे। अब मैं इसमें क्या कर रही हूँ, जो साइड के किनारे थे ना उनको भी मैं इसमें डाल रही हूँ, क्योंकि मैं आलू के पराठे तैयार करूँगी तो साथ में वो भी तैयार हो जाएंगे, अलग से गैस नहीं जलेगी। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और अब हमें इनको बॉईल होने देना है। लेकिन हमने कितना कुक करना है इसको, 80% हमें इनको कुक करना है, पूरा बॉईल नहीं करना है। तो ये देखिए इसको इसमें हम बॉईल आने देते हैं। तो इधर जब तक वो पक रहे हैं तब तक हम यहाँ ये प्याज कट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने 3 प्याज लिए हैं और इनको हमें कट करना है थोड़ा सा बड़ा बड़ा। तो देख सकते हो मैंने एक में से 4 पार्ट किए हैं और इस तरह से हमें इसके ये जो कली है इनको निकाल लेना है। ये देखिए, क्योंकि जो चिल्ली पनीर होता है ना उसमें फ्रेंड्स ऐसे ही बड़े बड़े टुकड़े होते हैं कैप्सिकम के, ऑनियन के। तो ये देखिए इस तरह से आपको ये खोल लेने हैं। तो यहाँ मैंने ऑनियन है उसको भी कट कर लिया है। अब हम ले लेंगे शिमला मिर्च और इसके भी हमें इसी तरह से बड़े बड़े पीसेज कट कर लेने हैं। तो ये देखिए इसको भी मैं कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स अगर हमारा वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब ये देखिए मैंने यहाँ कैप्सिकम और ऑनियन कट कर ली। अब मैंने यहाँ एक हरी मिर्ची ले ली और इसको भी मैं कट कर लूँगी। तो देख सकते हो इसको मैं थोड़ा सा तिरछा कट कर रही हूँ, देख सकते हो इस तरह से आपको, आप चाहो तो गोल गोल भी इसको कट कर सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से हमें, आप अगर ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो इसमें हरी मिर्ची की क्वांटिटी और भी बढ़ा सकते हो, लेकिन मैं इसमें एक ही डालूंगी। अब ये देखिए ये बॉईल हो चुके हैं और ये लगभग 80% बॉईल हो गए हैं। अब हमें इनको निकाल लेना है। अब इधर हमने ले ली एक थाली, आप कोई भी बर्तन ले सकते हो, थाली प्लेट जो भी चाहो। अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ मैं 2.5 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालूंगी इसमें। और देख सकते हो ऊपर तक भरी हुई है। तो ये देखिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाल दिया। और अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून मैदा। और अब हमें इन सारी चीज़ों को मिला लेना है। मैं अभी थोड़ा सा मिला रही हूँ क्योंकि इसमें अभी मुझे और सामान डालना है। अब यहाँ हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक।
और अब हम इसमें डालेंगे यहाँ काली मिर्च पाउडर, ये मैंने हाफ टी स्पून डाली है। और ये मैंने ली है कश्मीरी लाल मिर्च हाफ टी स्पून। अगर ये नहीं है तो आप इसकी जगह पर नॉर्मली मिर्ची भी ले सकते हो। अच्छे से मिला लेंगे इन सारी चीज़ों को। तो ये देखिए मैंने इसको मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने आलू लिए थे ना, तो उनको मैंने एक छलनी में रख दिया जिससे कि उनका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और अब हमें इसमें एक एक करके ये आलू हैं ये सारे डालने हैं और इनके ऊपर इसकी एक कोटिंग सी लगा देनी है। तो ये देखिए इस तरह से आप लगाओगे ना तो इजीली लग जाएगी। लेकिन ध्यान रख देने वाली यह है फ्रेंड्स कि इसमें पानी नहीं होना चाहिए आलू में। आप चाहो तो कोई कपड़े वगैरह से भी सुखा सकते हो, या फिर आप छलनी में 10-15 मिनट के लिए रखोगे ना तो अपने आप ही एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा। अब ये देखिए इस तरह से हमने देख सकते हो एकदम पनीर जैसा लग रहा है ना देखने में। तो इस तरह से हमें ये सारे पीसेज हैं इनमें एक कोटिंग लगा लेनी है। तो अब ये देखिए यहाँ मैंने एक बर्तन ले लिया और इसमें मैंने जो हमने इसके ऊपर कोटिंग लगाई है ना ये बच गया था, और फिर ऊपर से मैंने इसमें 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और 1 टेबल स्पून मैदा और डाल दिया है। और ये देखिए इस तरह से हमें इसकी एक स्लरी सी तैयार कर लेनी है। देख सकते हैं एकदम पतली सी बनानी है। तो ये देखिए अच्छे से इसको मिला लेना है, लम्स बिल्कुल नहीं रहने चाहिए। तो देख सकते हो मैं आपको कंसिस्टेंसी भी दिखा रही हूँ, इस तरह की होनी चाहिए। अब हमें क्या करना है, इस तरह से लेना है। ये जो हमने आलू के ऊपर कोटिंग लगाई है ना, ये आलू लेने हैं और इस तरह से इसमें डिप करके और फिर ऑयल में डाल देना है। ये ऑयल हमने पहले ही गर्म होने रख दिया था, तो आपको भी ऐसे ही रख देना है। इसी तरह से मैं लेते जाऊंगी और ये सारे जो पटाटो के पीसेज हैं इनको मैं डालते जाऊंगी। फ्लेम है वो हमें इसकी मीडियम कर देनी है। तो ये देखिए मैंने सारे इसमें डाल दिए हैं और अब हमें इनको अलटते पलटते हुए अच्छे से सेक लेना है, क्योंकि ये आप बाहर से अच्छे से सेक लोगे ना तो एकदम क्रिस्पी बनेंगे। अंदर से तो ये वैसे भी पके हुए हैं और थोड़े बहुत कमी रह गई वो इसमें वो पूरी हो जाएगी। तो देख सकते हो फ्रेंड्स ये पक चुके हैं और अब हमें इनको निकाल लेना है। और ये देखिए मैंने एक प्लेट में निकाल लिए हैं। आवाज़ आप सुन ही रहे होंगे, एकदम बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बने हैं। एक मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए अंदर से सॉफ्ट, बाहर से एकदम क्रिस्पी, बहुत ही गजब की ये रेसिपी बनने वाली है फ्रेंड्स। तो ये देखिए अब हमने यहाँ ले ली है कटोरी और इसमें हम डाल देंगे 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। और अब हमें इसमें डाल देना है पानी। तो यहाँ मैं लगभग 1 कप के आसपास पानी ले रही हूँ और ये देखिए अच्छे से हमें इसको मिला लेना है। तो ये देखिए ये बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ हमने ले ली है एक कढ़ाई और 2 टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दिया है ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अगर आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं है तो आप इसकी जगह पर इसमें अदरक लहसुन कट करके भी या फिर ग्रेट करके भी डाल सकते हो। थोड़ी देर हमें इनको पका लेना है और अब हमें इसमें डाल देनी है प्याज। और जो हमने शिमला मिर्च कट की थी, हरी मिर्च कट की थी, वो सारी चीज़ें हमें इसमें डाल देनी है। फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम पर अब हमें इसको थोड़ी देर चलाते हुए पकाना है। हाई फ्लेम से क्या होगा, इसमें क्रंचीपन आएगा और ये बहुत ही बढ़िया लगेंगी। अब ये देखिए ये मैंने हाई फ्लेम पर लगभग 1 मिनट के लिए पका लिया है। अब मैंने इसकी फ्लेम है वो मैंने स्लो कर दी है। अब यहाँ हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ सोया सॉस 1 टेबल स्पून और ये मैं ले रही हूँ टमाटो सॉस लगभग 1 बड़ा चम्मच। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। तो ये देखिए मैंने इसको मिला लिया है। और अब हमने जो कॉर्नफ्लोर की स्लरी सी बनाई थी ना, वो हम इसमें डाल देंगे। फ्लेम है वो हमें मीडियम कर देनी है और अब हमें इसको चलाते रहना है। चलाना बिल्कुल बंद नहीं करना है, क्योंकि फ्रेंड्स जो कॉर्नफ्लोर है ना उसमें लम्स पड़ने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं और बहुत ही जल्दी थिक भी होता है। तो इसलिए आपको मीडियम फ्लेम पर इसको चलाते हुए पकाना है। पकाना कब तक है, जब तक कि ये थिक ना हो जाए। तो देख सकते हो इसमें थिकनेस आ गई है। अब यहाँ हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। तो मैं यहाँ 1 टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च होती है ना फ्रेंड्स, उससे कलर बढ़िया आता है। और हाफ टी स्पून डाल दिया मैंने यहाँ ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है तो आप इसकी जगह पर नॉर्मली मिर्ची भी डाल सकते हो। अब हमने जो पोटैटो तैयार किए थे ना, उनको हमें इसमें डाल देना है। और अब हमें इसको एक आध मिनट के लिए इस तरह से चला लेना है और अच्छे से मिला देना है। इससे क्या है, कोटिंग अच्छी आएगी। अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ लेमन जूस। तो मैंने यहाँ एक नींबू का रस निकाला था, वो मैंने डाल दिया। अगर वो नहीं है तो आप इसकी जगह पर विनेगर भी डाल सकते हो। ये देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया और ये हमारी रेसिपी बनकर हो गई है तैयार। आप चाहो तो इसमें हरी प्याज की कतरन भी डाल सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स कितनी बढ़िया हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार हुई है। अब आप बिना पनीर के चिली पनीर का भी स्वाद ले सकते हो।
तो फ्रेंड्स, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा जिससे कि और लोग भी इसके बेनिफिट उठा सकें। और फ्रेंड्स, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।